नमस्कार, मैं हूँ Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं आपके कुछ सवालों के उत्तर दूँगा। आप समय समय पर मुझसे सवाल पूछते हैं और मैं भी कोशिश करता हूँ कि आपको video बनाकर उसे एक्सप्लेन करूँ। लेकिन आ, मैंने देखा है कि आप में से बहुत लोगों ने आ, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। ये बहुत ही ज़रूरी होता है। हालाँकि हर यूट्यूबर ये बात कहता है, इसकी ज़रूरत इसके लिए होती है कि जब आप सब्सक्राइब करते हैं, video लाइक करते हैं, तो यूट्यूब उसको, आपके वीडियोस को और भी प्रमोट करता है, तो इससे रीच बढ़ती है और लोगों के पास तक वीडियोस पहुंचेंगे तो और लोगों को इसका फ़ायदा होगा। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, video को लाइक करना, शेयर करना, ये दोनों के लिए फ़ायदे वाली बात है, जो यूट्यूब पर video बना रहा है उनके लिए भी और साथ ही आ, बाकी लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके इसके लिए। तो आपसे आ, मेरी यही गुजारिश है कि आप जितना अधिक से अधिक हो सके video को लाइक और शेयर किया करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो बिल्कुल आप करें। तो शुरू करते हैं कार्यक्रम और लेते हैं करके कुछ सवाल। पहला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है ब्रिजेश वाजपेयी ने, और ब्रिजेश जी ने बताया कि उनकी उम्र है चौंतीस साल की और बीस साल के लिए निवेश करना चाहते हैं और 2020 से वो ऑलरेडी इन्वेस्ट कर रहे हैं और गिरावट में टॉपअप भी करते हैं। ये तो बहुत ही अच्छी बात है। स्कीम के नाम भी बताए हैं और टारगेट है दो करोड़ का बीस साल के बाद। तो पहले मैं ब्रजेश जी एक बात आपको बता दूँ कि यदि आप लंबी अवधि के गोल तय करते हैं तो इन्फ्लेशन को ध्यान में जरूर रखें। आप देखेंगे कि यदि मैं सेवन परसेंट का इन्फ्लेशन यहाँ पर मान के चलूं, महँगाई दर सात परसेंट की मान के चलूं, तो आज के बीस साल के बाद आपके दो करोड़ की जो कीमत है वो आ, कितनी होगी? करीब करीब इक्यावन बावन लाख के आसपास। और यदि मैं मान के चलूं कि आप क्योंकि 2020 से कर रहे हैं, तीन साल निकल चुके हैं, तो अगले सत्रह साल के बाद आपको पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, तो भी आप यदि देखेंगे तो आ, करीब दो करोड़ की वैल्यू आज से 17 ईयर के बाद 63 लाख के आसपास होगी। तो आप मुझे बताइए कहाँ आप बात कर रहे हैं दो करोड़ की और उसकी वैल्यू हो जाएगी 63 लाख के आसपास आज से 17 ईयर के बाद। तो इसके लिए आप हमेशा जब भी गोल तय करें तो इन्फ्लेशन के हिसाब से करें और एक बड़ी राशि का टारगेट आप लेकर चलें। और बड़ी राशि आप लेंगे, आपको शुरुआत में लगेगा कि इतना बड़ा अमाउंट है, क्या अचीव हो पाएगा, लेकिन यदि आप अपने इनकम के हिसाब से investment अमाउंट को बढ़ाते रहें और आपके investment पर अच्छे रिटर्न आपको मिल सकें, तो आपके लिए बड़े से बड़ा गोल अचीव करना भी आसान हो जाता है।
और अच्छी बात है कि हमारे जो व्यूवर्स हैं, most of the viewers mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं, उन्हें पता है कि mutual funds are subject to market risk, उतार चढ़ाव की संभावना रहती है, रिटर्न्स ये बात की गारंटी नहीं होती यहाँ पर कि आ, कितना परसेंट मिलेगा, लेकिन हमें पता है कि इक्विटी में पोटेंशियल है अच्छे रिटर्न्स मिलने का। कभी-कभी मार्केट में गिरावट आती है, आपका जो पोर्टफोलियो है वो गिर भी जाता है, लेकिन हिस्टोरिकली देखेंगे तो आप देखेंगे कि 20 साल में यदि हम बात करें जो पुराने फंड्स हैं, अधिकतर फंड्स ने 20-20 परसेंट का सीएजीआर डिलीवर किया है। तो ऐसा नहीं है कि उन स्कीम ने साल दर साल 20 परसेंट का रिटर्न दिया, कभी रिटर्न्स नेगेटिव भी रहे, कभी 5-6 परसेंट भी रहे, पर कभी-कभी 40-50 परसेंट का रिटर्न भी आया। और इसके लिए जो सीएजीआर है एवरेज, वो 20 साल में 20 परसेंट या उससे अधिक का भी रहा है। तो इसके लिए कई बार लोग कमेंट करते हैं कि क्या गारंटी है और यहाँ पर इससे अच्छा तो एफडी है, पर आप देखिए कि अगर आपको भविष्य में अच्छे रिटर्न्स अर्न करने हैं और इन्फ्लेशन को बीट करना है तो आपको रिटर्न्स तो अर्न करने पड़ेंगे। अब मजबूरी है, एफडी में अगर मुझे 12 परसेंट मिल रहे होते तो शायद मैं बात भी नहीं करता दूसरी चीज़ों की, बट अगर आपको 7-8 परसेंट, आठ भी नहीं मिलते एफडी में तो आजकल, तो इसके लिए ऐसे में फिर इन्फ्लेशन का जो रिस्क है वो शायद इससे भी बड़ा रिस्क है कि आप म्यूचुअल फंड्स में उतार चढ़ाव या वॉलेटिलिटी जिसको हम बोलते हैं उसका रिस्क ले रहे हैं। तो वॉलेटिलिटी का रिस्क लेना शायद ये बनता है लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन इन्फ्लेशन का यदि आपने रिस्क जो है उसको ध्यान में नहीं रखा, नहीं रखा तो शायद भविष्य में रिग्रेट फील हो सकता है। तो एनीवे आते हैं वापस, मैं कई बार आ, सवालों के माध्यम से कई जानकारी शेयर करने की कोशिश करता हूँ। तो ब्रजेश जी, पहली बात तो बताई मैंने आपको कि दो करोड़ का जो लक्ष्य आप लेके चल रहे हैं शायद वो कम है, आपको इसे बढ़ाना चाहिए। दूसरी बात यह है कि आप अभी पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में thousand rupees, quant active fund जो कि मल्टी कैप फंड है thousand, Mirae asset mid cap fund में वन थाउजेंड और एक्सिस स्मॉल कैप में वन थाउजेंड की एसआईपी कर रहे हैं। आप चार हज़ार रुपये की एसआईपी कर रहे हैं, साथ ही दस परसेंट से आपने बोला है कि आप स्टेपअप भी कर रहे हैं और जब भी गिरावट आती है तब आप investment करते रहते हैं। तो आप अगर चार हज़ार से तो पॉसिबल नहीं था, लेकिन क्योंकि आप समय समय पर और भी बढ़ा रहे हैं investment को, तो आप लक्ष्य को हासिल कर पाएंगे, ऐसी उम्मीद है। लेकिन जैसा मैंने कहा कि आपका टारगेट 20 साल के बाद दो करोड़ नहीं बल्कि चार पाँच करोड़ का होना चाहिए, तब ये अच्छा रहेगा। और स्कीम्स आपके पास बहुत अच्छी हैं, स्मॉल कैप है, मिड कैप है, मल्टी कैप और फ्लेक्सी कैप है, और अपनी कैटेगरी की ये सबसे अच्छी, मतलब अच्छी स्कीम्स में से हैं। तो बिल्कुल आप इन स्कीम के साथ आगे बढ़ते रहिए और कोई बदलाव की ज़रूरत नहीं है। बस जैसा मैंने कहा कि अमाउंट आपको बढ़ाना होगा। All the best to you. पर अब बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है पंकज कुमार ने। पंकज जी ने अपना पोर्टफोलियो शेयर किया है और बताया है कि बारह हज़ार की एसआईपी कर रहे हैं और साथ ही ट्वेंटी परसेंट से हर साल स्टेप अप भी करेंगे, तो ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन हर साल ट्वेंटी परसेंट से स्टेप अप करना शायद कई इन्वेस्टर्स के लिए पॉसिबल ना हो, क्योंकि अपनी इनकम हर साल बीस परसेंट से बढ़ेगी इसकी गारंटी नहीं है। लेकिन फिर भी आठ दस परसेंट से तो स्टेप अप कर ही सकते हैं। और जब जब आपका प्रमोशन हो या बिजनेस कर रहे हैं तो वहाँ पर अच्छी ग्रोथ हो, उस वक्त पर आप बीस परसेंट पच्चीस परसेंट से भी स्टेप अप करें और जब लमसम में पैसा आए तब भी आप टॉपअप करें, तभी आप लॉन्ग टर्म में अच्छा पोर्टफोलियो बना पाएंगे। अब आते हैं आपकी स्कीम पर। आपका investment होराइजन है पंद्रह साल का और आपने कहा है कि आप एक अग्रेसिव इन्वेस्टर हैं। आ, ये सुनने को कई बार मिलता है कि मैं अग्रेसिव इन्वेस्टर हूं, लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि यदि आपने अभी investment करना शुरू किया है जिस वक्त पर मार्केट में तेजी है या आपने देखा कि स्मॉल कैप मिड कैप ने तीस परसेंट के आसपास एक साल में रिटर्न डिलीवर किए, तो ऐसे में कहना कि मैं अग्रेसिव हूं ये आसान हो जाता है। लेकिन जब आप कहते हैं कि मैं अग्रेसिव हूं, मैं इस सवाल को यदि आपसे ऐसा पूछूं कि किसी वक्त पर आपका पोर्टफोलियो ट्वेंटी परसेंट डाउन हो जाए, आपके पास दस लाख रुपए हैं पोर्टफोलियो में, कुछ दिन पहले आपने देखा कि मेरे पोर्टफोलियो की वैल्यू दस लाख थी और वो अचानक से आठ लाख हो गई, दो लाख का आपको लॉस दिखाई दे रहा है, तो आप कितना कंफर्टेबल हैं? क्योंकि कई बार ये कहना आसान होता है, लेकिन जब आप देखते हैं कि आपके पोर्टफोलियो में दो लाख की गिरावट आ गई है तो आप बहुत घबरा जाते हैं और पूरा पैसा निकाल लेते हैं। तो यदि आपको इस तरह की गिरावट से घबराहट होती है या हो सकती है, तो फिर ये कहना कि मैं अग्रेसिव इन्वेस्टर हूँ ये शायद उचित नहीं होगा। मैं ये बात इन जनरल कर रहा हूँ क्योंकि इन्वेस्टर्स तो अग्रेसिव भी होते हैं और मॉडरेट और आ, कम जोखिम लेने वाले भी होते हैं, कंजर्वेटिव भी होते हैं। लेकिन आजकल क्योंकि हमने देखा पिछले छः महीने में ही स्मॉल कैप इंडेक्स की हम बात करें तो करीब तीस परसेंट का रिटर्न आया। तो ऐसे में आ, कई बार इन्वेस्टर्स को लगता है, जिन्होंने कभी गिरावट देखी नहीं है, कि मैं रिस्क ले सकता हूं। लेकिन सच्चाई यह है कि जब ऐसा वक्त आता है कि मार्केट में गिरावट आती है और गिरावट यदि लंबे समय तक रहती है तो अच्छे अच्छे इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस है वो डगमगा जाता है। तो हमेशा ध्यान रखिए कि आप सोच समझ के अपनी ज़रूरत के हिसाब से अपना पोर्टफोलियो बनाइए। तो अब आते हैं स्कीम्स पर। क्वांट टैक्स प्लान में investment किया हुआ है आपने, बिल्कुल सही है, दो हज़ार रुपये। मेरे एसेट टैक्स प्लान में दो हज़ार रुपये, ये भी सही है। ये तो आपका ई एल एस एस हो गए टैक्स saving के हिसाब से। अब जो बाकी स्कीम है उसमें पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड एक अच्छा फ्लेक्सी कैप फंड है, टू थाउजेंड की एस I P कर रहे हैं, बिल्कुल करते रहिए। Motilal large and mid cap, Motilal Oswal large and mid cap fund में आप थाउजेंड की एस I P कर रहे हैं और टाटा स्मॉल कैप फंड में थाउजेंड रुपीज़ की एस I P कर रहे हैं। Nippon India small cap fund में two thousand, quant small cap fund में टू थाउजेंड। तो आपका स्मॉल कैप फंड में जो एक्सपोजर है वो बहुत ज़्यादा है, आपका पाँच हज़ार रुपये जा रहा है स्मॉल कैप फंड में।
तीन स्कीम में। और जो आपका मिड कैप फंड है उसमें large and mid cap fund, उसमें आप थाउजेंड रुपीज़ कर रहे हैं। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में भी आप टू थाउजेंड कर रहे हैं। तो होना ही चाहिए कि स्मॉल कैप में एक्सपोजर थोड़ा कम करें और उसके बजाय आप पराग पारिख और Motilal Oswal large mid cap fund इनमें बढ़ाएं, तो ये एक अच्छा पोर्टफोलियो बनेगा। आ, स्कीम सारी अच्छी हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में हमने देखा है कि अलग अलग इकोनॉमी में अलग अलग तरह के मार्केट कैप वाले फंड अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो स्मॉल कैप में अभी हो गया कि पिछले एक साल में रिटर्न्स हमने अच्छे देखे और उसमें भी एक साल की बात करें तो स्पेसिफिकली पिछले छः महीने में रिटर्न्स बहुत अच्छे आए, लेकिन ऐसा नहीं है कि स्मॉल कैप अगले एक साल में भी वैसा परफॉर्म करेंगे। अभी थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो गए हैं, अब शायद लार्ज कैप का समय आएगा। तो इसके लिए स्मॉल कैप में एक्सपोजर कम करेंगे और अगर पराग पारिख फ्लेक्सी कैप और Motilal Oswal large mid cap में बढ़ाएंगे तो मेरे हिसाब से ये एक अच्छी रणनीति होगी। बाकी लॉन्ग टर्म में हमने देखा है कि स्मॉल कैप में पोटेंशियल है, अच्छी ग्रोथ की संभावना रहती है। तो यदि आप सच में उस तरह से रिस्क लेकर और लंबी अवधि में चाहते हैं कि अच्छे रिटर्न्स बने तो आप बने भी रह सकते हैं। All the best to you. और अब लेते अगला सवाल जो पूछा है राजेंद्र भोसले जी ने। राजेंद्र जी का सवाल यह है कि उन्होंने कुछ स्कीम में investment किया हुआ है और स्कीम्स हैं Aditya Birla Sun Life liquid fund, उसमें दो हज़ार रुपये, कोटक लिक्विड फंड में वन थाउजेंड, निपॉन इंडिया में वन थाउजेंड, पर स्कीम का नाम नहीं लिखा हुआ है, निपॉन इंडिया लिखा है, तो ये भी क्या पता लिक्विड फंड है या कुछ और है। और S B I balance advantage fund, ये एक हाइब्रिड फंड है जिसका investment इक्विटी और डेट दोनों में होता है। और साथ ही S B I blue chip fund में टू थाउजेंड रुपीज़ की एस I P, शायद एस I P ही होगी, उन्होंने S I P word use नहीं किया हुआ है, लमसम किया है, ये एस I P होगी, नहीं तो मिनिमम पाँच हज़ार रुपये ऐसा कुछ किया होता। तो एनीवे देखिए S B I blue chip fund और S B I balance advantage fund, ये दोनों अच्छे फंड हैं और आप मुझे लगता है कि नए इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए ये सूटेबल फंड भी है। एक लार्ज कैप है और एक हाइब्रिड फंड है, तो इनमें तो आप बने रहिए। निपॉन इंडिया का कौन सा फंड है इसका नाम आपने बताया नहीं, तो मैं इसमें कुछ नहीं कह पाऊंगा। Aditya Birla Sun Life liquid fund और कोटक लिक्विड फंड के बारे में बात बतानी है आपको कि लिक्विड फंड जो होते हैं वो basically short term money park करने के लिए सूटेबल होते हैं। छोटी अवधि में आपको पैसा रखना है, जैसे आप सेविंग्स अकाउंट में पैसे रखते हैं अपने छोटी अवधि की ज़रूरतों के लिए, उस हिसाब से लिक्विड फंड भी आपके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। लेकिन इन फंड्स में वेल्थ क्रिएशन का पोटेंशियल नहीं होता है। तो यदि आप इनमें investment करके सोच रहे हैं कि अगले तीन चार महीने में या छः महीने में कुछ पैसा इकट्ठा करेंगे और वो आपके इमरजेंसी फंड के लिए काम आएगा या कोई भी और वजह हो सकती है, तो बात अलग है। बट अगर आप पैसा बनाना चाहते हैं तो फिर ये लिक्विड फंड्स उसके लिए सूटेबल नहीं है। उसके बजाय फिर आपको इक्विटी फंड्स में या हाइब्रिड फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आपको मेरी एक सलाह है कि आप अपना जो गोल है उसको दोबारा से कमेंट बॉक्स में लिखें। साथ ही निपॉन इंडिया का कौन सा फंड लिया हुआ है वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ, और कितनी अवधि के लिए आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कितना अमाउंट इकट्ठा करना चाहते हैं, क्या आपके मन में गोल चल रहा है, आपको कोई चीज़ खरीदनी है, घर बनाना है, बच्चों की शादी, पढ़ाई, कुछ भी मन में गोल है उसको भी आप लिखें ताकि मैं इस पर और स्पष्ट राय आपको दे सकूं। लेकिन आज के लिए बस ये बताना जरूरी था कि लिक्विड फंड जो हैं वो वेल्थ क्रिएशन के लिए नहीं बल्कि छोटी अवधि में पैसों को पार्क करने के लिए सूटेबल माने जा सकते हैं। और अब लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है रूपम सिंह ने। रूपम जी मेरे asset emerging blue chip fund में 2000 की एसआईपी कर रहे हैं। ये एक अच्छा large mid cap fund है। SBI small cap fund में भी एसआईपी कर रहे हैं थाउजेंड रुपीज़ की, ये भी एक अच्छा स्मॉल कैप फंड है। Parag Parikh flexi cap fund, flexi cap fund है जो कि large cap, mid cap, small cap सभी में कर सकता है investment, लेकिन यदि आप पोर्टफोलियो देखें तो लार्ज कैप बायस है, large cap and mid cap में इसका एलोकेशन है और इंटरनेशनल इक्विटीज़ में भी investment है, तो भी ये भी अच्छा फंड है। यूटीआई फ्लेक्सी कैप फंड में 2000 की एसआईपी, मैं कहूँगा कि इसमें से आप निकल जाइए। इस फंड की परफॉर्मेंस काफ़ी समय से अच्छी नहीं है और इससे मैं निकलने की सलाह दूंगा आपको। क्वांट लार्ज कैप फंड में थाउजेंड रुपीज़ की एसआईपी है, ये भी ठीक है। Motilal Oswal micro cap fund में भी आप थाउजेंड की एसआईपी कर रहे हैं। एक्सिस मिड कैप फंड में thousand rupees, SBI blue chip fund में थाउजेंड रुपीज़ और हाँ सब में एसआईपी कर रहे हैं। पहली बात तो यह है कि आपने फंड्स बहुत सारे ले लिए हैं, इतने फंड्स की आपको ज़रूरत नहीं है। आप जैसे आपने लार्ज मिड कैप फंड लिया है एक मेरे एसेट, वो एक फंड, दूसरा पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड उसको रखिए, और उसके बाद आ, आप एक मोतीलाल ओसवाल माइक्रो कैप, आप सच में यदि बहुत लंबे समय के इन्वेस्टर हैं तभी आप इस फंड में इन्वेस्ट कीजिए। ये बहुत रिस्की हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में पोटेंशियल भी है कि आपको बेटर रिटर्न्स दिला सके, तो ये भी आप कर सकते हैं। जैसा मैंने बताया, यदि आप रिस्क लेने को तैयार हैं। एक्सिस मिड कैप फंड में थाउजेंड, तो मिड कैप के हिसाब से आप इस फंड को भी एक रख लीजिए, लेकिन बाकी फंड्स को आप बंद कर देंगे तो अच्छा है। ऐसा नहीं कि फंड ख़राब हैं, लेकिन जैसे कि आप लार्ज कैप में एसबीआई ब्लू चिप की बात भी कर रहे हैं, उसमें भी आपने investment किया हुआ है और क्वांट लार्ज कैप में भी किया हुआ है, तो दो दो लार्ज कैप फंड हैं और पराग पारिख फ्लेक्सी कैप का भी एक्सपोजर मेजर लार्ज कैप में है। तो इसलिए मैं कहूँगा कि आप यहाँ पर आ, एक लार्ज कैप फंड रख लीजिए तो भी चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा लार्ज कैप फंड, बहुत सारे फंड्स को रखना मेरे हिसाब से उचित नहीं होगा। तो S B I blue chip और क्वांट लार्ज कैप में से एक फंड रखिए और टोटल अमाउंट उसी में एस I P कीजिए, वो अच्छा होगा। यूटीआई फ्लेक्सी कैप से निकल जाइए और उसका जो पैसा है वो भी आप पराग पारिख फ्लेक्सी कैप में ऐड कर दीजिए, वो बेहतर रहेगा।
और बाकी फंड्स के साथ आप बढ़ सकते हैं। और साथ में आपने कहा है कि दो लाख का आपको लमसम investment करना है, उसके लिए मैं आपको फंड बताऊँ तो अब निर्भर करता है, यदि आपका नज़रिया काफ़ी लंबा है, आप सात आठ साल के लिए उससे लंबी अवधि के लिए निवेश करना चाहते हैं, तो मैं कहूँगा कि आपके पास जो फंड्स हैं उनमें आप इसे ऐड कीजिए। उसमें पराग पारिख फ्लेक्सी कैप में आप थोड़ा पैसा ऐड कीजिए, थोड़ा आप Mirae Asset emerging blue chip fund उसमें भी आप, क्योंकि उसमें एसआईपी का अमाउंट बढ़ा दिया गया है, रेस्ट्रिक्शन जो थी उसको आप आ, थोड़ा बढ़ा दिया है, ढाई हज़ार की जगह पच्चीस हज़ार की एसआईपी हो सकती है, तो उसमें भी आप S I P S T P के ज़रिए आप investment कर सकते हैं। साथ ही S B I blue chip fund में आप थोड़ा ऐड कर लीजिए, तो इस तरह से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। और साथ ही मैं आपको कहूँगा कि एक बैलेंस एडवांटेज फंड आप ऐड कर लीजिए अपने पोर्टफोलियो में, उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर बैलेंस एडवांटेज में ICICI Prudential balance advantage fund consider किया जा सकता है, या Motilal Oswal balance advantage fund भी आप कंसिडर कर सकते हैं। इन फंड्स में आप इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि आप बात कर रहे हैं दो लाख की, तो थोड़ा तो मैंने बताया कि एग्जिस्टिंग में, और आप इसमें से मान लीजिए कि एक लाख रुपया बैलेंस एडवांटेज फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और यदि नज़रिया आपका कुछ चार पाँच साल का ही है तो फिर पूरा पैसा आप बैलेंस एडवांटेज फंड में ही करेंगे तो ये बेहतर रहेगा। सभी तरह के फंड्स की अपनी एक इंपॉर्टेंस होती है, लेकिन सभी फंड्स सभी के लिए और हर अवधि के लिए सूटेबल नहीं होते हैं। तो ये ध्यान रहे कि जब भी आप investment करें तो हो सकता है कि आ, कोई फंड बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा हो, उसकी उम्मीद भी हो अच्छा परफॉर्म करने की लॉन्ग टर्म में, लेकिन आपका जो investment होराइजन है, जो निवेश की अवधि है, उसके हिसाब से शायद वो सूटेबल ना हो। तो इसके लिए आप अपने हिसाब से फंड सेलेक्ट कीजिए, और ऐसा नहीं है कि कोई फंड बहुत अच्छा कर रहा है तो किसी ने आपको आके बोला कि ये फंड बहुत अच्छा है आप निवेश कीजिए, तो वो आपके लिए सूटेबल है कि नहीं है उसे जाने बिना आपको उसमें investment नहीं करना चाहिए। और अब लेते हैं आज आखिरी सवाल जो पूछा है शिव महापात्रा ने। आ, शिव महापात्रा ने बताया है कि उन्होंने कुछ स्कीम में investment किया हुआ है और उनकी एज है थर्टी फोर ईयर्स की, सारे डायरेक्ट प्लान हैं। स्कीम कौन सी है? Nippon India small cap fund fifteen thousand, Quant small cap fund में five thousand, H D F C mid cap fund में ten thousand, Motilal Oswal large and mid cap fund में फाइव थाउजेंड, ड्यूरेशन है ट्वेल्व टू फिफ्टीन ईयर्स का और साथ में दस परसेंट का हर साल स्टेप अप करेंगे और टारगेट है तीन से चार करोड़ का, और जानना चाहते हैं कि ये स्कीम्स कैसी हैं। तो यदि आप thirty five thousand rupees per month की एस I P कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि आप टेन परसेंट से स्टेप अप भी करेंगे अपने पोर्टफोलियो को, तो ऐसे में फिफ्टीन ईयर्स में आ, आप उम्मीद कर सकते हैं कि करीब करीब टू करोड़ एट्टी नाइन लाख निकल कर आ रहा है तो तीन करोड़ के आसपास आप इकट्ठा कर सकते हैं। और आपने कहा है कि तीन से चार करोड़ रुपए तो मैं कहूँगा कि समय समय पर आप जितना हो सके और भी investment को बढ़ाते रहें और टॉपअप करते रहें ताकि आपके पास ज़्यादा राशि इकट्ठा हो सके। क्योंकि हम बात करें पंद्रह साल की तो यदि मैं ये कहूँ कि तीन करोड़ रुपए भी इकट्ठा हो जाएँ आपके पास पंद्रह साल में, लेकिन तीन करोड़ की जो वैल्यू है पंद्रह साल के बाद, वो अगर सात परसेंट का मैं इन्फ्लेशन लेकर चलता हूँ तो आज के लगभग मतलब तीन करोड़ रुपए हैं तो पंद्रह साल के बाद में सात परसेंट के इन्फ्लेशन पर करीब एक करोड़ के आसपास रहेंगे। अब आते हैं आपकी schemes पर तो आपने निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में fifteen thousand, quant small cap में फाइव थाउज़ेंड तो मतलब बीस हज़ार जा रहे हैं स्मॉल कैप में और मिड कैप में टेन थाउज़ेंड और लार्ज मिड कैप में फाइव थाउज़ेंड। तो यानी कि लार्ज कैप में एक्सपोजर जो है वो तो बहुत ही कम है, क्योंकि लार्ज एंड मिड कैप का एक्सपोजर भी मिड कैप में है। तो मिड कैप में भी एक्सपोजर कम है, लेकिन लार्ज कैप से ज़्यादा है और स्मॉल कैप में सबसे ज़्यादा है। तो ये पोर्टफोलियो आपका मेरे हिसाब से सही नहीं है, क्योंकि शायद आपने स्मॉल कैप की तेज़ी देखी और इसके लिए आपने स्मॉल कैप में अपना investment इतना बढ़ा दिया। मेरी राय यह है कि आपको स्मॉल कैप में एक्सपोजर कम करना चाहिए, आपको लार्ज कैप में बढ़ाना चाहिए। स्कीम आपकी अच्छी है, लेकिन आप क्या करें, निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ की एसआईपी रहने दें, फाइव थाउज़ेंड वो, और क्वांट स्मॉल कैप में भी फाइव थाउज़ेंड है, तो टेन थाउज़ेंड हो जाएगा आपका स्मॉल कैप में। मिड कैप में ऑलरेडी टेन थाउज़ेंड है, तो टेन थाउज़ेंड स्मॉल कैप में, टेन थाउज़ेंड मिड कैप में, और जो Motilal Oswal large and mid cap fund है उसमें आप बढ़ाएँ investment को, ऑलरेडी पाँच हज़ार रुपये है, तो आप उसमें भी आ, या तो पूरा दस हज़ार बढ़ा दें या आप उसमें पाँच हज़ार बढ़ाएँ तो वो हो जाएगा दस हज़ार, और जो पाँच हज़ार बचेंगे वो पाँच हज़ार आप investment कीजिए, उसको इन्वेस्ट कीजिए एक इंटरनेशनल फंड में। तो ICICI Prudential US blue chip fund आप कंसिडर कर सकते हैं, या फिर एक नैस्डैक हंड्रेड फंड जैसे कि Motilal Oswal Nasdaq hundred fund of fund या फिर ICICI Prudential Nasdaq hundred fund of fund, इसको भी कंसिडर किया जा सकता है। और तो आपका पोर्टफोलियो ज्योग्राफिकली भी डाइवर्सिफाई हो जाएगा, वो बेटर रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए। तो इस तरह से स्मॉल कैप से थोड़ा एक्सपोजर कम कीजिए, large and mid cap fund में ऐड कीजिए और एक इंटरनेशनल फंड आप अपने पोर्टफोलियो में शामिल कीजिए। ये मेरी आपके लिए राय है।
कभी भी रिसेंट परफॉर्मेंस को देखकर आपको अपना पोर्टफोलियो डिजाइन नहीं करना चाहिए, अदरवाइज लॉन्ग टर्म में ये रिस्की हो सकता है। तो आज जिन सवालों के मैंने उत्तर दिए, मुझे उम्मीद है कि ये सलाह और ये जानकारी आपको ठीक से समझ में आई होगी। और इसी तरह से अपने सवाल और सुझाव आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट करते रहें। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिए। Thank you, जय हिंद।
Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।